उत्राखंट से खबर है बारिश के बाद केदारनाथ हाईवे पर लेंड्सलाइट हुआ है फाता के पास बूसकलन हुआ गरीमत ये रही कि वहाँ से गुजर रहे वाहन पहाडी के मलबे की जद में नहीं आए भाई बारिश का चार धाम यात्रा पर भी असर तो फाता के पास बूसकलन लेकिन अच्छी बात ये रही कि वहाँ से जो वहाँ से वहाँ गुजर रहे थे वो पहाडी के मलबे में नहीं आए बारिश के बाद केदारनाथ हाईवे पर लेंड्सलाइट हुआ है बारिश के वजह से जो चार धाम यात्रा पर लोग पहुँच रहे हैं उन लोगों को भी परिशानी हो रही है और ये लैंड्सलाइट की तस्वीरें भूसकलन की तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं हाला कि पहले इन लोगों को रोग दिया गया था कि जिस तरह से बारिश का मौसम बना हुआ था जिस तरह कि स्थितियां देखी जा रही थी और इसलिए ये गाड़ी आप देख पाने कि यहां पर रुकी हुई है लेकिन किस तरह से भूसकलन हुआ है एक बार को लोग डर गए दहशत में आ गए बारिश के बाद की ये तस्वीरें है और क्योंकि जो लोग यहां चार धाम की यात्रा करने के लिए पहुँच रहे हैं उनको थोड़ी सी परिशानी जरूर और थोड़ा सा डर भी क्योंकि इस तरह से भूसकलन सामने देखना और एक डर का माहौल बन जाता है लेकिन अच्छी बात ये रही कि कोई हताहत नहीं हुआ क्योंकि वहां जो लोग गुजर रहे थे वो पहले ही रुके हुए थे दूर रुके हुए थे जिस वज़े से इस मलबे की जद में नहीं आए बारिश की वज़े से ये भूसकलन नजर आया है और क्योंकि उत्राखन में जब बारिश लगातार तेज होती है तो इस तरह की तस्वीरे अक्सर नजर आती हैं और इसलिए पहले से ही पुलिस की तरफ से प्रशासन की तरफ से तैयारिया कर ली जाती है और आज भी इ दारनात की ये तस्वीरे हैं ये सूपर एक्स्क्लूजिव तस्वीर आपको दिखा रहे हैं जहां भू इसकलन हुआ और इस भू इसकलन से जो लोग थे एक बार को डर गए लेकिन गनीमत ये रही कि जो मलबा था उसके जद में लोग नहीं आए फाटा के पास ये भू इसकलन हुआ है